Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए दोस्तों आज मैं आपको 14 मई 2024 के करंट अफेयर के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो बताने वाला हूं। दोस्तों ये टोटल 13 प्रश्न हैं जिसमें राजस्थान, भारत और विश्व के करंट अफेयर के प्रश्न हैं वो शामिल किए गए हैं। 14 मई 2024 के ये प्रश्न हैं और दोस्तों रोजाना आपको ये करंट अफेयर के प्रश्न हैं वो देखने हैं। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइबजरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। आप प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पे आपको फोल्डर मिलेगा करंट अफेयर 2024 के नाम से आपको वहाँ फोल्डर मिलेगा, तो आप वहाँ जाकर क्लासें हैं वो ज़रूर देखना। देखिए पहला प्रश्न करंट अफेयर का 14 मई 2024। देखिए हाल ही में मई 2024 में चर्चा में रहा कलेसर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? बताइए ये कलेसर वन्यजीव अभ्यारण्य कौन से राज्य में है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये हरियाणा में है और ये हाल फिलहाल में दोस्तों चर्चा का विषय है वो बना हुआ है। क्यों बना हुआ है चर्चा का विषय? क्योंकि दोस्तों इसके अंदर 4 प्रस्तावित बांधों के निर्माण पर रोक लगा दी गई है, ठीक है। और ये इसलिए रोक लगाई है क्योंकि ये पारिस्थितिकी तंत्र को भी है वो नुकसान पहुंचाएंगे ये बांध, ठीक है। और ये इसको राष्ट्रीय उद्यान है वो घोषित किया गया था दोस्तों 8 दिसंबर 2003 को, ठीक है। ये भी आपको इसमें याद रखना है। कलेसर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? हरियाणा में है, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए यहाँ पे हाल ही में मई 2024 में भारत ने संयुक्त राष्ट्र trust for, trust fund for counter terrorism में कितना योगदान दिया है? बताइए। हाल ही में मई 2024 में भारत ने संयुक्त राष्ट्र trust fund for counter terrorism में कितना योगदान दिया है? तो दोस्तों आप सभी को पता होगा, यहाँ पर देखिए टेररिज्म यानी कि आतंकवाद से संबंधित है, यानी कि आतंकवाद का मुकाबला करने के लिए भारत ने संयुक्त राष्ट्र trust fund for counter terrorism में दोस्तों 5 लाख डॉलर का योगदान दिया है, ठीक है, 5 लाख डॉलर का योगदान दिया है। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 3 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, हाल ही में मई 2024 में मेघालय की पहली महिला डिप्टी जनरल ऑफ पुलिस यानी कि डीजीपी किसे नियुक्त किया गया है? हाल ही में दोस्तों मेघालय की पहली महिला डिप्टी जनरल ऑफ पुलिस किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों किसे नियुक्त किया गया है ये? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये नियुक्त किया गया है किसे?
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए इदासीसा नोंगरांग, ठीक है, इदासीसा नोंगरांग को दोस्तों डीजीपी बनाया गया है और ये मेघालय की पहली महिला डिप्टी है, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, द नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इनका जो कार्यकाल है ये 2026 तक रहेगा, ठीक है। आगे देखिए चार नंबर का प्रश्न है, हाल ही में दोस्तों टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स का चेयरमैन है वो दोस्तों किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एन चंद्रशेखरन को। दोस्तों एन चंद्रशेखरन को टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स का चेयरमैन है वो नियुक्त किया गया है हाल ही में। दोस्तों ये बनमाली अग्रवाल की जगह है वो लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए पांच नंबर का प्रश्न है, हाल ही में मई 2024 में किस राज्य ने मंदिर के प्रसाद में कनेर के फूलों का उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया गया? बताइए, हाल ही में किस राज्य ने मंदिर के प्रसाद में कनेर के फूलों के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो दोस्तों कनेर के फूलों पर यानी कि फूलों के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है, तो दोस्तों ये लगाया है केरल में, ठीक है। केरल के मंदिरों में कनेर के फूलों का उपयोग है वो नहीं किया जाएगा अब, क्योंकि दोस्तों हाल ही में क्या हुआ था कि एक महिला के द्वारा गलती से जो ये कनेर की विषैली जो पत्तियां हैं उसने चबा ली थी, ठीक है, और उससे उसकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो उसकी मृत्यु होने के बाद में दोस्तों इसके उपयोग पर प्रतिबंध है वो लगा दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, केरल। नेक्स्ट आगे देखिए, हाल ही में 1500 मीटर रेस में चार मिनट जीरो पाँच पॉइंट थ्री नाइन सेकेंड का महिला रेसिंग नेशनल रिकॉर्ड किसने बनाया है? हाल ही में 1500 मीटर रेस में चार मिनट जीरो पाँच पॉइंट उनचालीस सेकेंड का महिला रेसिंग नेशनल रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो दोस्तों ये बनाया है किसने, ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, ये के एम दीक्षा ने बनाया है दोस्तों ये, ठीक है, के एम दीक्षा ने। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा, ठीक है। कहाँ की है ये? तो दोस्तों ये भोपाल की है, ठीक है, याद रखना। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे सात नंबर का प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय पादप स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय पादप स्वास्थ्य दिवस है वो दोस्तों कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये 12 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 12 मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय पादप स्वास्थ्य दिवस, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। इसमें क्या होता है कि पौधों की सुरक्षा और स्वास्थ्य के बारे में दोस्तों लोगों को जागरूक करना, ठीक है। तो यहाँ पर the number का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, तीसवीं Sultan Azlan Shah hockey trophy 2024 किसने जीती है? तीसवीं Sultan Azlan Shah hockey trophy 2024 किसने जीती है? तो दोस्तों ये जीती है किसने? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये जीती है जापान ने जीती है। तो यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। जापान ने फाइनल में पेनल्टी शूट आउट में पाकिस्तान को दोस्तों चार एक से हराया है, ठीक है, और पहली बार Sultan Azlan Shah hockey trophy है वो जीती है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, यहाँ पे माउंट एवरेस्ट पर उनतीस बार चढ़ने वाले विश्व के पहले व्यक्ति कौन बने हैं? बताइए दोस्तों, माउंट एवरेस्ट पर उनतीस बार चढ़ने वाले विश्व के पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कामी रीता शेरपा, कामी रीता शेरपा, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और ये कहाँ के हैं? तो ये नेपाल के हैं। और इन्होंने दोस्तों हाल ही में जो सर्वाधिक बार चढ़ने का अपना ही विश्व रिकॉर्ड है वो तोड़ दिया है और ये चौवन वर्ष के हैं, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है कामी रीता शेरपा, ठीक है, नेपाल के हैं। आगे देखिए, मेघालय के उमरोई में तेरह मई से 26 मई तक संयुक्त सैन्य अभ्यास शक्ति के सातवें संस्करण में भारतीय सेना के साथ किस देश की टुकड़ी भाग ले रही है? बताइए। मेघालय के उमरोई में तेरह मई से 26 मई तक संयुक्त सैन्य अभ्यास शक्ति के सातवें संस्करण में भारतीय सेना के साथ किस देश की टुकड़ी भाग ले रही है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों वो भाग ले रही है फ्रांस की टुकड़ी है वो दोस्तों इसमें भाग ले रही है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, चिकित्सा व स्वास्थ्य विभाग ने मच्छर जनित मौसमी बीमारियों की मॉनिटरिंग के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो दोस्तों मच्छर जनित मौसमी बीमारियों की मॉनिटरिंग के लिए एक ऐप लॉन्च किया है, ठीक है। तो वो है दोस्तों ऐप का नाम है ओ डी के, ठीक है, क्या नाम है? ओ डी के ऐप है। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, श्री अन्नपूर्णा रसोई योजना में थाली के नए मेन्यू में शामिल नहीं है, थाली के नए मेन्यू में शामिल नहीं है। दोस्तों देखिए, सौ ग्राम चपाती, सौ ग्राम दाल, सौ ग्राम चावल व मोटे अनाज, 150 ग्राम सलाद है वो दोस्तों इसमें गलत दे रखा है, तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, देश का सबसे बड़ा गोबर आधारित बायोगैस प्लांट कहाँ स्थापित किया गया है? तो दोस्तों ये अलवर में स्थापित किया गया है, तो यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको 14 मई 2024 के करंट अफेयर के प्रश्न करवाए हैं। रोजाना आपको मेरे साथ में चलना है और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।